ये देखिए ये वैल्यू कहाँ से आ रही है आपको, जेंडर, एज, ब्लड प्रेशर ये आ रही है। ये वैल्यू यहाँ से आ रही है जब आप टेस्ट दे रहे हो। तो टेस्ट रिक्वेस्ट इसको कॉल गया, जैसे इसको कॉल गया आप देख सकते हो यहाँ पे select your gender, enter your age. तो यहाँ पे जो नेम वैल्यू है, ये नेम वैल्यू ही आपका जो यहाँ पे ब्लड प्रेशर, बीपी लिखा है, शुगर लिखा है, ये नाम वही होना चाहिए। वैल्यू कुछ भी हो सकता है, जो वैल्यू हम लोग सेट कर रहे हो वो। जैसे यहाँ पे वैल्यू आएगा ज़ीरो वन टू का, जैसे आप कोई भी वैल्यू स्मोकिंग वन ज़ीरो ऐसे दिया गया है, यस को वन दिया गया, नो को ज़ीरो दिया गया, तो वो वैल्यू यहाँ पे आके सेट हो रहा है। यहाँ पे जैसे वैल्यू आया, फिर क्या कर रहे हैं हम, यहाँ पे डेट निकाल रहे हैं, करंट डेट। करंट डेट के हिसाब से वो टेस्ट रिक्वेस्ट में patient ID, gender, age, blood pressure, sugar, ये सब वैल्यू गया। फिर ये टेस्ट रिक्वेस्ट में इनपुट जा रहा है, ये इनपुट जाते ही यहाँ पे सेव होगा डेट के साथ। आप देख सकते हो डेटा आपको आगे मिलेगा सब, डॉक्टर स्टेटस पेंडिंग है, कोऑर्डिनेटर स्टेटस पेंडिंग है। तो जैसे ही डेटा आ जाता है यहाँ पे सेव हो जाता है। यहाँ पे हम कमिट कर रहे हैं डेटा को, डेटा के साथ कनेक्शन। अभी डेटाबेस आपका क्या है, यहाँ पे local host, root root, user name password और डेटाबेस जो है पर्सनल हेल्थ मैनेजमेंट। तो ये माइस्क्यूएल यूज़ किया गया। पर्सनल हेल्थ मैनेजमेंट में हमारा डेटा गया, फिर उसके बाद जो डेटा आया फिर आ, सेव हो रहा है यहाँ पे। यहाँ पे देखिए ये पर्सनल हेल्थ मैनेजमेंट यही नाम है वहाँ पे दिया हुआ, उसी डेटा सेव हो रहा है। जैसे ये वैल्यू आ रहा है आपको इंसर्ट करने के बाद, तो यहाँ पे हम जो है ये वैल्यू को एक स्ट्रिंग में अपेंड कर रहे हैं। फिर ये स्ट्रिंग में फॉर्म होने के साथ, मतलब जो भी इनपुट में जा रहा है, आपने देखा होगा कि आपको यहाँ पे रैंडम फॉरेस्ट में ये जो इनपुट जा रहा है, ये ये जो इनपुट है ये इसी फॉर्मेट में जाना चाहिए। Age, gender, blood pressure, height, sugar, smoking, weight, alcohol intake, activity और डाइट, ये यहाँ तक इनपुट जाएगा। ये वाला जो है ये प्रेडिक्ट होगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एज, जेंडर, ब्लड प्रेशर ये इस तरीके से जा रहा है, ये डाइट तक जा रहा है। फिर इसको हम जो है न्यूमेरिक में कन्वर्ट कर रहे हैं, क्योंकि ये जो डेटा आया है वो स्ट्रिंग में आया है, तो उसको यहाँ पे न्यूमेरिक में कन्वर्ट कर रहे हैं इंटीजर में। जैसे ही डेटा आपका आ गया, फिर N P dot array test list, इसको पिकल में लोड। अभी पिकल में क्या है, पिकल में है आपका pickle dot load file name. File name क्या थी आपकी, आर एफ डॉट सैव। यहाँ पे लोड मॉडल कर रहे हैं, लोडेड मॉडल डॉट प्रेडिक्ट, फिर N P R A Y got data, फिर ये प्रेडिक्टेड रिजल्ट जो आ रहा है ये क्लास ऑप्टेन डॉट, ये जो है ये आपका यहाँ पे देख सकते हो आप ऊपर, ये देखिए ये ज़ीरो अगर आया तो you may not have diabetes और यू मे हैव डायबिटीज़, इस तरीके से दिखाता है। तो जो प्रेडिक्टेड रिजल्ट है वो प्रिंट होगा यहाँ पे, ये कंसोल में प्रिंट होता है, लेकिन डेटा जाते वक्त आपका test result dot H T M L result equal equal to result में जाएगा। तो अभी टेम्पलेट्स के अंदर आपको टेस्ट रिजल्ट मिल जाएगा।
जैसे आप ये देख सकते हो यहाँ पे टेस्ट रिजल्ट में प्रेडिक्टेड रिजल्ट ऐसा करके दिखाता है, फिर यहाँ पे आपको रिजल्ट डिस्प्ले होता है। इस तरीके से ये पूरा सिस्टम वर्क करता है। अभी अभी जो रहा बात कोऑर्डिनेटर लॉगिन फिर डॉक्टर लॉगिन, तो यहाँ पे आपका, आपको यहाँ पे स्लैश डॉक्टर डालना है लॉगिन, फिर डॉक्टर का इंफॉर्मेशन जो भी है, यूज़र नेम डॉक्टर रखा है, पासवर्ड वन टू थ्री, फिर साइन इन, यहाँ पे पेशेंट रिक्वेस्ट जो भी आयोगे वो दिखेगा उसको, व्यू रिक्वेस्ट यहाँ पे अभी रिक्वेस्ट किया नहीं है तो लॉग आउट, फिर कोऑर्डिनेटर अगर करना है तो कोऑर्डिनेटर, सब वो आपका जो भी प्रोसेस फॉलो होगा। कोऑर्डिनेटर का स्पेलिंग शायद से रॉन्ग किया मैंने। पे फिर उसका लॉगिन कोऑर्डिनेटर वन टू थ्री, तो व्यू रिक्वेस्ट, अगर कुछ रिक्वेस्ट आए होगे तो वो डिस्प्ले हो गए, जैसे कि ये रिक्वेस्ट आया, फिर व्यू टेस्ट, इसके बाद ये पूरा दिखेगा, फिर फॉरवर्ड और रिजेक्ट सिम्टम्स, अगर फॉरवर्ड करते हैं तो वो डॉक्टर के पास चले जाएंगे और डॉक्टर भी व्यू कर सकता है। तो इस तरीके से पूरा सिस्टम वर्क करेगा। ये वाला सिस्टम आपको एक्सप्लेन करना है, अल्गोरिदम्स एक्सप्लेन करने हैं, बहुत सारे अल्गोरिदम्स यूज़ किए हैं तो वो आपको बताना पड़ेगा।